आज हम बनाने जा रहे हैं मूंग दाल से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। यहाँ मैंने मूंग दाल को ओवरनाइट भिगो के रखा था। अब इसको ग्राइंड करेंगे। इसमें दो हरी मिर्च, नमक थोड़ा सा डालेंगे और हाफ़ कप के करीब मैं इसमें पानी डालूँगी। इतना ही पानी काफ़ी होता है। आप चाहे तो इसकी जगह दही का इस्तेमाल कर सकते हो। हमारे सबके गले ख़राब हुए पड़े हैं, इसलिए हम दही नहीं डाल रहे हैं। इस इस तरह से भी ये बहुत ही टेस्टी आपका नाश्ता बनकर तैयार होएगा। इसमें थोड़ा सा इनो जाएगा क्योंकि मैं इसको इंस्टेंट बनाने वाली हूँ। अगर आप इसको जल्दी ना बनाएँ तो आप इसको एक या दो घंटा ऐसे छोड़ दें, दही डालकर खट्टा दही, और तब बना सकते हो, तभी भी बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है। आप देख सकते हो, यहाँ मैंने ऑयल गरम कर लिया है, थोड़ा सा राई लिया है, जीरा, थोड़े से यहाँ करी पत्ते आठ दस, और वन मैंने प्याज जो चॉप कर लिया था उसको डाला है। बहुत ही कम सामान में मैं आपको बहुत ही टेस्टी recipe बनाने के दिखाने वाली हूँ। ये सब सामान हमारे घर में हमेशा उपलब्ध रहता है। इसमें मैंने ज़्यादा सब्जियों का प्रयोग नहीं किया है, आप चाहे तो ज़्यादा सब्जियाँ डाल सकते हैं। एक टमाटर है जो मैंने चॉप किया हुआ है, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे, थोड़ा सा अमचूर पाउडर, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, आप चाहे तो इसकी जगह यहाँ हरा हरी मिर्च भी डाल सकते हो। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा आप देख सकते हो कलर चेंज हो गया है, ऑयल निकलने लगा है। यहाँ गरम मसाला जाएगा। यहाँ मैंने चार बॉयल आलू लिए थे जिन्हें मैश कर लिया था, इनको इसमें डाल देंगे और अच्छे से हमारी ये स्टफिंग को मिला लेंगे। बहुत ही बेहतरीन इस तरह से भी स्टफिंग बनकर तैयार होती है। आप ज़रूर इसे बनाएं इस तरह से और बहुत ही जल्दी आपका ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। या मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ ब्रेकफास्ट। इस तरह से आप रात को बॉयल आलू करके रख सकते हैं बहुत ही जल्दी, या फिर स्टफिंग भी रात को आप बना कर रख सकते हो। बहुत ही कमाल की हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। अभी हम ने जो बैटर तैयार किया था, यहाँ मैंने पैन लिया है, इसमें ऑयल लगा लिया था नीचे। आप चमचा के करीब हमने ये बैटर लिया है। अब इसके ऊपर हमने जो स्टफिंग तैयार की थी उसको हाथों से थोड़ा सा फैलाकर इस पर फैला देंगे। कमाल की हमारी ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। आप ज़रूर इसे ट्राई करें। इस तरह से लगा देंगे और थोड़ा सा बैटर लेकर इसके ऊपर फैला देंगे। बहुत ही टेस्टी और ये कमाल का हमारा नाश्ता तैयार होता है। यहाँ हमें गैस को मीडियम फ्लेम पर रख देना है। शुरू में हमें इसे गर्म कर लेना है अच्छे से और फिर गैस मीडियम कर लेनी है, जिससे ये धीरे धीरे पकेगा। तो बहुत ही कमाल का और अच्छे से पक जाएगा। साइड से इसको सेट कर देंगे थोड़ा, जो ये ऊपर से निकल गया है।
इस तरह से हल्के से सेट कर देंगे। और यहाँ गैस को मीडियम फ्लेम पर ही हमें रखना है। अभी थोड़ी देर के लिए इसे ढक देते हैं। हल्के से ये धीरे धीरे हमारा, आप देख सकते हो इसका थोड़ा कलर चेंज हो चुका है। यहाँ मैंने थोड़ा घी डाला है, आप चाहे तो ऑयल का प्रयोग कर सकते हो। वन स्पून के करीब मैंने इसके ऊपर घी डाला है। इसको चारों तरफ़ वो कर देंगे, मैं फैला देंगे। जब हम इसे पलटेंगे तो ये अच्छे से अगली तरफ़ से भी अच्छे से सिके। अभी आप देख सकते हो थोड़ा सा ये ऊपर से सूखा सूखा हो गया है। अब हम इसको पलट लेते हैं स्पैचुला की मदद से। वाओ, आप देख सकते हो कितने अच्छे से हमारा सिका है। अभी इसे साइड से भी हम थोड़ा सही कर देंगे। ये जो हमारा साइड से फैल सी गया है, अभी इसे थोड़ी देर इस तरह से ही हमें दोनों तरफ़ से अलट पलट के इसे सेक लेना है। बहुत ही टेस्टी हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। आप ज़रूर इसे ट्राई करें। थोड़ी देर इसको ढक देते हैं। पाँच मिनट हमें इसे इस तरह से भी क्रिस्पी बना लेना है। अभी आप देख सकते हो ऊपर से भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा हम इसे दोबारा पलट लेंगे देखने के लिए नीचे से कैसा हमारा सिखा हुआ है। अभी पलट लेते हैं। मुझे काफ़ी कोल्ड हुआ हुआ है, इसलिए थोड़ा आवाज़ चेंज हो गई है। हल्के से हिला देंगे इसको। अभी इसको दोबारा पलट देते हैं। वाओ, कितने अच्छे से हमारा सिक गया है। दोनों तरफ़ से ऐसे अलट पलट के हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। बहुत ही कमाल का और ये हेल्दी नाश्ता होता है। मूंग दाल काफ़ी हेल्दी होती है। आप बच्चों के टिफ़िन में या घर में भी इसे आराम से नाश्ते को कर सकते हो। और बहुत ही कम समय में ये तैयार भी हो जाता है। इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। अच्छे से हमारा बन चुका है। थोड़ा सा हाथों की मदद से इसको घुमा देंगे या फिर आप पलटे का इस्तेमाल करना, कई बार हाथ जलने का डर रहता है। अभी अच्छे से हमारा ये बन चुका है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। वाओ, अभी अभी हम आपको इसको कट करके दिखाते हैं। आप इसको चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं। मेरे पास ग्रीन चिली सॉस था और उससे ही हमने इसे खाया है। बहुत ही टेस्टी लगता है। वाओ, आप देख सकते हो अंदर से भी कितना टेस्टी बना हुआ है।
इस तरह से आप भी घर में बनाएँ और इन्जॉय कीजिए। अभी मैं आपको एक डोसा भी बनाकर दिखाती हूँ, मसाला डोसा। मसाला डोसा बनाने के लिए भी यही बैटर हमारा यूज हो जाएगा, बहुत ही अच्छे से बनता है। यहाँ मैंने थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लिया है और इसमें इस बैटर को डाल देंगे, हल्के से फैला देंगे। बहुत ही अच्छे से हमारा ये मसाला डोसा भी बनकर तैयार होएगा। आप चाहे तो इस स्टफिंग में पनीर का भी यूज कर सकते हो। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई है, लेकिन आप जब इसे इस तरह से भी बनाओगे तो और खाओगे बहुत ही टेस्टी लगेगा। घर के बेसिक सामान से ही मैंने इसे बनाया है। अभी इस पे स्टफिंग को फैला देंगे। यहाँ गैस को हमने मीडियम फ्लेम पर कर रखा है। अभी इसे अच्छे से पकने देंगे। इस तरह से हमने स्टफिंग अपनी लगा दी है। थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा, तब हम इसको पलटेंगे, मोड़ देंगे इसको साइड से। आगे से पर इसको सेकने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप देख सकते हो अंदर से अच्छे से पक चुका है। वाह, कितने अच्छे से हमारा डोसा बनकर तैयार हुआ है। इस तरह से आप घर में डोसा बना सकते हो। मस्त डोसा बनकर तैयार हुआ है। अच्छे से इसको परली तरफ से भी हम दोबारा भी सेकेंगे क्रिस्पी होने तक। कमाल का हमारा ये डोसा बना है और बहुत ही जल्दी हमने इसे तैयार भी कर लिया है। आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अभी इसको दूसरी तरफ से भी पलट लेंगे ताकि यहाँ से भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। आप देख सकते हो कितना अच्छा कलर आया है, मस्त। इस तरह से आप डोसा भी बना सकते हो। वाओ, अभी हम आपको दिखाते हैं कितना कमाल का ये क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। वाओ, और खाने में भी गजब का लगेगा, कमाल का है, बहुत ही कमाल का बना है।